Mature people never fight on double front. यानी कि दोस्तों, जो समझदार होते हैं, जो गोल ओरिएंटेड होते हैं, वह कभी भी दो नावों पर सवार नहीं होते। जब आप कैपेबल हो और जीवन में आगे बढ़ने के लिए कोई कार्य करते हो या परिश्रम करते हो, तो कभी भी तीन लोगों के सामने उस चीज़ का गुणगान मत करना। कौन है वह तीन लोग, आइए देखते हैं आज की इस वीडियो में। तो नमस्कार, मैं कृतिका आप सभी का स्वागत करती हूँ prabhat exam के यूट्यूब चैनल पर। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको मिलती है किसी भी प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको किसी भी परीक्षा में सफल होने में मदद कर सकती है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही सभी लेटेस्ट वीडियोज़ और अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। हर किसी के जीवन में तीन लोग ऐसे होते हैं जिनके बिना हम नहीं रह सकते और ना ही साथ रह सकते हैं। यह कुछ ऐसे लोग होते हैं जो हम सभी के जीवन का एक मूलभूत अंग होते हैं। चाहे हम कितना भी चाहें, हमें इनके साथ रहना ही पड़ता है। लेकिन जीवन के एक ऐसे पड़ाव में जब हम अपने खुद के लिए जीते हैं, जब हम खुद के फैसले लेना शुरू करते हैं या जब जीवन में सफल होने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, तो यही वह तीन लोग होते हैं जिनसे दूरी बनाना ही हमारे लिए अच्छा होता है। यह तीन लोग होते हैं दोस्त, पड़ोसी और रिश्तेदार। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं आपको आज की वीडियो में क्या समझाने वाली हूँ। इन तीन व्यक्तियों को अगर हम ध्यान से देखें तो यह वह लोग हैं जो हमारे जन्म के साथ ही कुछ समय पश्चात हमसे जुड़ जाते हैं। जैसा पैदा होने के साथ ही हमें चाचा चाची, मामा मामी मिल जाते हैं। हम खुद चूज नहीं करते, बस वैसा यूं ही मिल जाते हैं। अब धीरे धीरे बड़े होते हैं तो इन्हीं के साथ हमें रहना होता है, मस्ती करनी होती है और यही हमें पसंद भी आता है। जब हम अपने घर से बाहर निकलते हैं तो पड़ोसियों से मुलाकात आम बन जाती है। हम क्या कर रहे हैं और कौन से स्कूल में जाएंगे, हमारे पेरेंट्स से ज़्यादा बातें तो इन पड़ोसियों को पता होती है। शर्मा जी के बेटे क्या कर रहा है वो उनको पता होगा। फिर आती है अंतिम व्यक्ति यानी कि दोस्त। जैसे ही हम स्कूल जाना शुरू कर देते हैं हमें मिलते हैं दोस्त। बचपन में इन्हीं के साथ खेलना, खाना और होमवर्क करना अच्छा लगता है, लेकिन समय के साथ इनमें भी बदलाव आने दिख जाते हैं। अगर हमारे अच्छे मार्क्स आ गए और उसके कम, अगर हम साइंस में चले गए और वह कॉमर्स में, तो नेचुरली दोस्तों में एक खटास सी आना शुरू हो जाती है। और इसी तरह जो लोग बचपन में हमारे शुभचिंतक होते हैं वो धीरे धीरे करके हमसे जेलसी फील करना शुरू कर देते हैं।
इसलिए अक्सर आपने यह देखा होगा कि उम्र के साथ हमारा ग्रुप भी काफ़ी छोटा हो जाता है, काफ़ी सीमित लोगों का हो जाता है। हम केवल सेलेक्टिव लोगों से ही बात करते हैं। जब आप महत्वाकांक्षी हो, जब आपके अंदर कुछ करने का पोटेंशियल ही है, तो इन सभी लोगों से बचना ही बेहतर होता है। तो जब आप सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं या किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और इनमें से कोई भी पूछे कि कहाँ जा रहे हो, तो आपको क्या जवाब देना है, यह तो मालूम होगा ही। अक्सर आपने सुना होगा कि फलाना यहाँ से पढ़कर आया, यहाँ पर नौकरी कर रहा है, लेकिन गांव में उसने ना 3 बीघा 4 बीघा जमीन पर घर बना दिया है। जानता कोई नहीं है, रहता कोई नहीं है, बस बना दिया है। अब लोग सोचेंगे कि ससुरा पता नहीं क्या कर रहा है। तो जब आप देखोगे तो वो कहीं UPSC की तैयारी अच्छी पोस्ट पर लगा होगा और अच्छी खासी सैलरी कमा रहा होगा। लेकिन अगर वही व्यक्ति उस दिन अपने पड़ोसियों को बता देता, अपने दोस्तों को बता देता कि यार मैं UPSC की तैयारी कर रहा हूं, तो वो तो या तो उसकी लेग पुलिंग करने शुरू हो जाते या उससे बोलते कि क्या फालतू चीज़ है, बहुत टाइम लगता है, बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, तुमसे नहीं हो पाएगा। और शायद तुम खुद ही मना कर दो कि भाई मेरे से यह एग्जाम नहीं हो सकता, मैं एग्जाम नहीं करूंगा। योग्यता एक ऐसी चीज़ है जो हर किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा दुश्मन होता है, क्योंकि जब आपके पास योग्यता होती है, जब आपके पास पोटेंशियल होता है कुछ करने का, तब आप मेहनत करोगे, खूब मन लगा कर पढ़ोगे। लेकिन जब बात आएगी उसे छुपा कर रखने की, उसे छुपा कर करने की, तब अनेक विद्यार्थी मात खा जाते हैं। वो कहते हैं कि जब तक इंसान जिंदा होता है हर कोई उसे ताना देता है कि तू IAS नहीं बन पाया, तूने हमारे पैसे बर्बाद कर दिए। अगर दोस्त हो तो वो सब आपकी टांग खिंचाई करेंगे कि क्या फालतू का चस्का अपना लिया है। लेकिन जब इंसान की मृत्यु हो जाती है तब सब अफसोस जताने आ जाते हैं। अब वह अफसोस कर रहा होगा या पता नहीं क्या क्या करने लगते हैं। इसलिए अपने जीवन में कुछ करने के लिए, कुछ बेहतर करने के लिए UPSC की परीक्षा में सफल होकर एक अच्छी पोस्ट पर लगना चाहते हैं तो इन 3 लोगों यानी कि रिश्तेदारों, दोस्तों और पड़ोसियों से कुछ भी शेयर मत करो। तो यह थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इसी के साथ अगर आप हमारे YouTube channel पर सबसे पहली बार जुड़े हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो उम्मीद है आपसे फिर मुलाकात होगी prabhat exam के YouTube channel पर। तब तक के लिए नमस्कार।
UPSC की परीक्षा में बेटर मार्क्स लाने के लिए ज़रूर पढ़ें prabhat prakashan के prabhat exam द्वारा प्रकाशित पुस्तक UPSC 27 years civil services preliminary exams 2022। IAS और डॉक्टर मनीष रंजन द्वारा इस लिखित पुस्तक में है आपको मिलेंगे 1995 से 2021 के जनरल स्टडीज़ और सीसेट के टॉपिक वाइज सॉल्व्ड पेपर्स और साथ ही पिछले 30 वर्षों के एसेज टॉपिक। आप इस बुक का रिव्यू लेना चाहते हैं तो हम आपके लिए लाए हैं इसके 3 ई सैम्पल चैप्टर्स जिनको आप फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज ही ऑर्डर करें।